क्या आप जानते हैं कि करवा चौथ क्यों मनाया जाता है? अगर आपका जवाब है नहीं, तब आज का यह वीडियो आपके लिए काफ़ी जानकारी भरा होने वाला है। हिंदू धर्म में पति को परमेश्वर के समान माना गया है और इसलिए पति की सेवा करना परम कर्तव्य होता है। इसलिए सभी शादीशुदा महिलाएं अपनी पति की लंबी एवं सुखद आयु हेतु सच्चे दिल से भगवान की पूजा अर्चना करती हैं। वैसे तो हर घर में पति पत्नी के बीच छोटी मोटी नोकझोंक रोजाना चलती रहती है, लेकिन एक पतिव्रता नारी के जीवन में हर साल एक विशेष दिन करवा चौथ का होता है, जिस दिन सभी सुहागन महिलाएं अपनी पति की लंबी आयु के लिए उपवास रखती हैं। हिंदू समुदाय के विशेष पर्व करवा चौथ को भारत के अनेक राज्यों में मनाया जाता है और पति पत्नी के बीच प्यार को कायम रखने के लिए मनाए जाने वाले इस पावन पर्व के बारे में आप भी विस्तार पूर्वक जानकारी पाना ज़रूर चाहेंगे। नमस्कार दोस्तों, और स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल the daivik guru पर। दोस्तों, मुख्य रूप से यह पर्व सौभाग्यवती स्त्रियां मनाती हैं। यह व्रत सुबह सूर्योदय से पहले करीब आठ बजे के बाद शुरू होकर रात में चंद्रमा के दर्शन के बाद पूरा होता है। पति के सौभाग्य एवं लंबी आयु हेतु हिंदू समुदाय की महिलाएं हर वर्ष एक दिन करवा चौथ का व्रत जरूर रखती हैं। इस व्रत के दौरान महिलाओं को भूखे पेट यानी कि बिना जलपान ग्रहण किए इस व्रत को रखना होता है। पति पत्नी के लिए साल का सबसे विशेष दिन होता है, जिससे उनका एक दूसरे के प्रति लगाव और प्यार और अधिक बढ़ जाता है। आजकल ना सिर्फ सुहागन महिलाएं बल्कि कुंवारी कन्याएं भी भविष्य में सुंदर, निरोगी और सौभाग्यवान पति की कामना करने के लिए निर्जला व्रत रखती हैं। समय की बात करें तब यह व्रत सुबह सूर्योदय से लेकर रात को चांद निकलने तक रखा जाता है और रात को चांद के दीदार के साथ ही महिलाओं द्वारा चंद्रमा को अर्घ अर्पित कर पति के हाथों द्वारा जल ग्रहण कर इस व्रत को तोड़ा जाता है। इस विशेष दिन में महिलाओं द्वारा भगवान श्री गणेश और माता चतुर्थी की पूजा अर्चना भी की जाती है। हिंदू पंचांग कैलेंडर की माने तो कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को प्रत्येक वर्ष करवा चौथ के रूप में इस दिन को मनाया जाता है। आपको बता दें कि इस वर्ष करवा चौथ हमेशा की तरह दशहरे और दीपावली के बीच 24 अक्टूबर को मनाया जा रहा है।
दोस्तों, किसी भी पर्व को मनाए जाने के पीछे विशेष वजह होती है। ठीक उसी तरह करवा चौथ को मनाने के कारण को जानने के लिए हमें पौराणिक कथा को सुनना होगा। तो दोस्तों, आइए जानते हैं इस कथा के बारे में जिसकी वजह से करवा चौथ का व्रत शुरू हुआ। दोस्तों, बहुत समय पहले की बात है, वीरावती नाम की एक राजकुमारी थी जिसके सात भाई थे। सभी भाई अपनी इकलौती बहन का ख्याल रखते थे। वीरावती की उम्र बढ़ने के साथ ही एक राजघराने में राजकुमार से उसकी शादी कर दी गई। शादी के बाद वीरावती अपने पति की लंबी आयु के लिए करवा चौथ का व्रत रखने हेतु अपने मायके चली जाती है। कमजोर स्वास्थ्य के साथ वीरावती ने करवा चौथ के इस व्रत को रखा और कमजोरी की वजह से रात को चांद दिखने से पहले ही वीरावती भूख प्यास से व्याकुल होने लगी। वीरावती की यह पीड़ा उनके भाई को सहन ना हुई और वीरावती के छोटे भाई ने इस व्रत को तोड़ना ही उचित समझा। लेकिन बिना चांद को अर्घ अर्पित किए बगैर वह भोजन नहीं कर सकती थी, इसलिए छोटे भाई ने नगर से बाहर जाकर अग्नि जला दी और छलनी ले जाकर उसमें प्रकाश को दिखाकर बताया कि बहन चांद आ चुका है, अब चांद को अर्घ देकर भोजन कर लो। इस प्रकार इस धोखे को सच मानकर वीरावती सच मान लेती है और अग्नि को अर्घ देकर भोजन कर लेती है। लेकिन भोजन का निवाला मुंह में रखने से पूर्व ही अशुभ संकेत मिलने लगे। पहले कौरे में बाल निकला, जबकि दूसरे में उसे छींक आई और तीसरे कौरे में उसे खबर पहुंची कि उसका पति मर चुका है। पति के मृत शरीर को देखकर वीरावती को अत्यंत दुख हुआ और अपने इस कृत्य के लिए खुद को दोषी ठहराने लगी। उसका यह विलाप सुनकर देवी इंद्राणी, इंद्रदेव की पत्नी, वहां पहुंची और वीरावती को सांत्वना देने लगी। वीरावती ने जब इंद्राणी से पूछा कि करवा चौथ के दिन ही उनके पति की मृत्यु क्यों हुई, तो इसके जवाब में देवी इंद्राणी ने कहा, तुमने बिना चंद्रमा को अर्घ दिए बगैर ही अपने करवा चौथ के व्रत को तोड़ लिया है, इस वजह से आपके पति की असमय मृत्यु हुई है। तथा देवी इंद्राणी ने वीरावती से कहा कि तुम करवा चौथ के व्रत के साथ-साथ प्रत्येक माह की चौथ को भी व्रत रखना शुरू करो। ऐसा श्रद्धापूर्वक करने से आपका पति पुनः जीवित हो जाएगा।
देवी इंद्राणी द्वारा कहे गए इन बातों से वीरावती ने करवा चौथ के व्रत के साथ साथ पूरे भक्ति भाव से प्रत्येक माह की चौथ को व्रत लिया, जिससे पुण्य के रूप में वीरावती को अपना पति पुनः जीवित मिल गया। आइए दोस्तों, अब जानते हैं कि इस पर्व को कैसे मनाया जाता है। सभी सुहागन महिलाओं के लिए यह विशेष दिन होता है, इसलिए इस मौके पर वे अपने पति के लिए खूब सज धज कर, हाथों में मेहंदी रचाकर, हाथों में चूड़ी पहनकर खूब सोलह श्रृंगार करती हैं और इस प्रकार सुहागन स्त्री पति की पूजा कर व्रत का पारायण करती हैं। इस दिन उपवास रखने वाली महिलाएं प्रातःकाल उठकर स्नान करती हैं। चूँकि यह दिन महिलाओं के सजने संवरने का भी होता है, तो इस दिन वे अपने पसंदीदा परिधान पहनती हैं। भारतीय परंपरा के मुताबिक अधिकतर महिलाएं इस पर्व पर साड़ी पहनना अधिक पसंद करती हैं और पसंदीदा साड़ी के साथ मैचिंग चूड़ी एवं गहने इत्यादि पहनकर सुंदर दिखती हैं। आकाश में चंद्रमा के दिखाई देने के बाद चंद्रमा को अर्घ देकर अपने पति के चरण स्पर्श कर उनके हाथ से जलपान ग्रहण कर इस व्रत की समाप्ति करनी होती है। दोस्तों, करवा चौथ के व्रत के लिए विधि बताई गई है। अगर हम इसकी विधि की बात करें तो व्रत के दिन सूर्योदय से पूर्व स्नान करने के बाद सबसे पहले मम सुख सौभाग्य पुत्र पौत्रादि सुस्थिर श्री प्राप्तये करक चतुर्थी व्रत महम करिष्य यह संकल्प कर लेना चाहिए। इसके बाद पूरे दिन निर्जल रहना चाहिए। शाम के समय मंदिर में पूजा करते समय भगवान शिव, माँ पार्वती और भगवान श्री गणेश की पूजा करनी चाहिए। माता पार्वती को सुहाग की वस्तुओं को अर्पित करना चाहिए और उनका श्रृंगार करना चाहिए। सभी सुहागिन महिलाओं को व्रत की कथा सुननी चाहिए तथा शाम को चंद्रमा के दर्शन के बाद ही पति के हाथों से जल ग्रहण करना चाहिए। इसके बाद अंत में अपने पति, सास ससुर और बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद लेकर इस व्रत को समाप्त करना चाहिए। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपने जाना कि करवा चौथ का व्रत क्यों मनाया जाता है, साथ ही इस व्रत को मनाने के पीछे क्या कारण है। आशा करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप यह वीडियो करवा चौथ के दिन देख रहे हैं तो हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ ही अगर आप पहली बार हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और जुड़ें हमारे चैनल the daivik guru के साथ। धन्यवाद।